Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ रुचिका और स्वागत है आपका ruchika'smakeover में। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे, हमेशा खुश खुश रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। इसी कामना के साथ आज मैं आपके लिए एक नया वीडियो लेके आई हूँ। अपने आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी फेशियल स्टीम के बारे में। मेरे एक सब्सक्राइबर हैं जिनका नाम है बेला रस्तोगी जी। उन्होंने मुझसे क्वेश्चन किया था कि मैडम फेशियल में स्टीम कब और कैसे लेनी चाहिए। तो अपने आज के इस वीडियो में मैं आपको फेशियल स्टीम, जो फेशियल में हम स्टीम देते हैं या नॉर्मली भी हम जो स्टीम लेते हैं, उसके बारे में पूरी जानकारी दूंगी। आई होप आपको मेरा ये वीडियो पसंद आएगा। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो ज़रा सा भी काम का लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिए, वीडियो को शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिए ताकि आने वाले हर वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले आपको। Thank you so much. Steam जो है वो चेहरे पर भाप लेने की प्रथा है और ये प्राचीन रोमन और यूनानियों के समय से चली आ रही है, जिस, जिन्होंने इस रिवाज से शरीर के अंदर व बाहर साफ करने के लिए किया था। इसका मतलब ये है कि यूनानी और रोमन के टाइम से ये चेहरे पर और शरीर पर स्टीम लेने की प्रथा चली आ रही है और इससे जो शरीर है वो अंदर और बाहर से साफ हो जाता है। मैं हालांकि हम आपको सुझाव देते हैं कि आप हफ्ते में एक बार चेहरे पर स्टीम ज़रूर लें। फेशियल स्टीमिंग या स्टीम फेशियल में पानी से, एसेंशियल ऑयल से, हर्ब से या सिर्फ नमक डालकर भी भाप ली जा सकती है। इस तरीक़ों से आप भाप ले सकते हैं। अब मैं आपको स्टीम के फ़ायदे बताती हूँ। तो अब मैं आपको स्टीम लेने के फ़ायदे बताती हूँ। स्टीम लेने का जो पहला फ़ायदा है वो है एंजाइमेटिक एक्सफोलिएशन। यदि आप अपने चेहरे को रगड़ रगड़ कर फिज़िकली साफ़ नहीं करना चाहते हैं तो आप इस तरीके से एंजाइमेटिकल टेक्निक से स्टीम ले सकते हैं। इसमें आप स्टीमर लेंगे और सिर्फ स्टीम करेंगे तो भी आपका जो चेहरा है वो अच्छे से स्टीम हो जाएगा और आपका चेहरा जो है वो साफ़ हो जाएगा। स्किन प्रोडक्ट्स को स्टीम करने से आप चेहरे में ऑब्जर्व करने लायक बनाते हैं। इसका यहाँ पर ये मतलब है कि चेहरे पर स्टीम लेने से चेहरे का माइल्ड एक्सफोलिएशन तो होता ही होता है, साथ में जो आपके चेहरे के टॉप लेयर है वो भी हाइड्रेटेड और सॉफ्ट हो जाती है। स्टीम लेने से आपके पोर्स जो हैं वो ओपन हो जाते हैं ताकि जो भी स्किन प्रोडक्ट्स आप उस पर लगा रहे हैं वो गहराई तक जाएंगे और जाके आपके चेहरे को फ़ायदा पहुंचाएंगे। मान लेते हैं कि यदि हम स्टीम लेने के बाद कोई भी क्रीम या पैक लगाते हैं तो वो सीधे जो है चेहरे के अंदर चला जाएगा और उसका और भी ज़्यादा फ़ायदा जो है वो हमारे चेहरे को होगा। ऑक्सीनेट करता है। स्टीम लेने का तीसरा फ़ायदा आपको ये है कि स्टीम लेने से जो गर्मी आपके चेहरे पर लगती है उसे स्किन अंदर की तरह से की तरफ से जो ब्लड वेसल्स होते हैं जो आपके चेहरे पर ब्लड की वेसल्स हैं, खून रक्तिकाएँ हैं, खून की नसें जो हैं, उन्हें फ्रेश ऑक्सीजन मिलती है और वो बूस्ट होती हैं, जिससे आपके स्किन लेने के बाद आपकी स्टीम लेने के बाद जो स्किन है आपकी फ्रेश लगती है और इससे चेहरा ग्लो करने लगता है। तो फेशियल्स में या रोज़मर्रा की ज़िंदगी में भी स्टीम लेने का बहुत फ़ायदा है। ये है कि ब्लैक हेड्स निकाल देता है। बहुत से लोगों को चेहरे पर धूल मिट्टी जमने की वजह से ब्लैक हेड्स, वाइट हेड्स की प्रॉब्लम हो जाती है। मैं कभी ये सलाह नहीं देती कि आप घर पर ब्लैक हेड्स निकालें, हमेशा पार्लर जाना चाहिए, पर स्टीम लेने की मदद से आप इसे घर पर भी ट्राई कर सकते हैं। स्टीम जो है वो गर्मियों में ली जाती है। ठंडी स्टीम में बर्फ़ से भाप ली जाती है। बर्फ़ के टुकड़े को किसी रुमाल या टिश्यू पेपर में लपेट कर चेहरे पर गोल गोल घुमाया जाता है और इससे जो स्टीम निकलती है उसे ठंडी स्टीम कहते हैं। कभी भी गर्मियों में गर्म स्टीम नहीं लेनी चाहिए क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी पहले ही होती है और और बहुत ज़्यादा गर्मी चेहरे पर करने से जो स्किन है वो ख़राब हो सकती है, जल भी सकती है। तो गर्मियों में जब कभी भी आप फेशियल करें या करवाएँ तो ठंडी ही स्टीम का इस्तेमाल करें और बर्फ़ से ही गर्मियों के मौसम में और मानसून के मौसम में भी ठंडी स्टीम ही आपको चेहरे पर करनी है। स्टीम लेके आप लोग किसी ब्लैक हेड्स रिमूवर की मदद से ईज़िली अपने ब्लैक हेड्स, वाइट हेड्स घर पे ही निकाल सकते हैं। पांचवा है स्किन के टॉक्सिक्स को छुटकारा से छुटकारा दिलाता है। फेशियल स्टीमिंग का आपके चेहरे पर वैसे ही असर होता है जैसा कि पसीने आने पर आपकी स्किन पे होता है। सिर्फ पसीना निकलने से आपकी स्किन से टॉक्सिक बाहर निकल जाते हैं। वैसे ही ठीक उसी प्रकार से जब आप स्टीम लेते हैं और आपको पसीना आता है तो आपके चेहरे के टॉक्सिन्स जो, जो भी हैं वो भी चेहरे से बाहर निकल आते हैं और इससे जो है एक तरीके से आपके चेहरे की अच्छे से सफाई हो जाती है और टॉक्सिक टॉक्सिन्स जो हैं वो रिलीज़ हो जाते हैं और जो आपका चेहरा है वो अच्छे से ऑक्सीजन ले सक पाता है और चेहरा ग्लो करने लगता है। गर्म स्टीम होती है और ठंडी स्टीम होती है। गर्म स्टीम वही है जो आप पार्लर्स में देखते हैं या घर पे जो गर्म पानी करके आप स्टीम लेते हैं उसे गर्म स्टीम कहते हैं। तो अब क्वेश्चन हमारा ये है कि हमें कितने देर तक स्टीम को चेहरे पर लेना चाहिए, चाहे वो ठंडी हो या गर्म हो। तो 10 से 15 मिनट जो है वो स्टीमिंग का टाइम है, परंतु ऑयली और बहुत ज़्यादा सेंसिटिव स्किन पर आप ज़्यादा स्टीम ना दें। ब्लैक हेड्स, वाइट हेड और प्रॉब्लमेटिक स्किन पर ज़्यादा देर भी स्टीम दे सकते हैं। अगर किसी के बहुत ज़्यादा ब्लैक हेड्स या वाइट हेड्स हैं और उन्हें आप रिमूव करना चाहते हैं तो आप ज़्यादा देर तक भी स्टीम चेहरे पर दे सकते हैं। ऑयली और बहुत ज़्यादा सेंसिटिव स्किन पर मैं बहुत पाँच सात मिनट ही स्टीम देने की आपको सलाह दूँगी, क्योंकि अगर आप बहुत ज़्यादा स्टीम देंगे ऑयली और सेंसिटिव स्किन पे तो ऑयली वालों का तो ऑयल बहुत ज़्यादा रिलीज़ हो जाएगा, जिससे बाद में कुछ भी काम जो है उनके चेहरे पे नहीं हो पाएगा। और सेंसिटिव स्किन वाले जो होते हैं, उनके लाल दाग धब्बे तुरंत ही स्किन पर उभर आते हैं तो सेंसिटिव स्किन पर भी आप ज़्यादा देर तक स्टीम ना दें। स्टीम किस स्किन टाइप पर कब दें? फिर ये है हमारा क्वेश्चन, ये किया था बेला रस्तोगी जी ने कि हमें स्टीम कब करनी है, कब देनी है स्किन पर फेशियल में। तो फेशियल में क्लिनजिंग और स्क्रबिंग के बाद आप स्टीम दे सकते हैं। स्टीम को चेहरे से कुछ दूरी पर, स्टीमर को चेहरे से कुछ दूरी पर रखें, बिल्कुल सटाकर जो है वो स्टीमर को चेहरे पर के पास ना रखें। स्टीम देने के बाद ब्लैक हेड्स और वाइट हेड आप रिमूव कर सकते हैं। आमतौर पे बिना फेशियल के भी एक बार स्टीमिंग लेकर चेहरे की बहुत सी समस्याओं से छुटकारा पाया जा सकता है। बहुत अच्छे से क्लिनजिंग करिए, फिर बहुत अच्छे से स्टीम स्क्रबिंग करिए, उसके बाद आप स्टीमिंग देंगे बेला जी, और उसके बाद स्टीमिंग दीजिए आप अच्छे से, फिर black heads white head remove करिए, फिर चेहरे पर कोई अच्छा सा कोई अच्छा सा टोनर लगाइए और उसके बाद आप फिर क्रीम से मसाज करिए। तो फेशियल में ये स्टीमिंग का प्रोसेस होता है। तो कीप स्टीमिंग और keep glowing. Thank you. Steam लेते रहिए, मुस्कुराते रहिए, हँसते रहिए, ग्लो करते रहिए और मेरा चैनल देखते रहिए। Thank you so much.